सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope you all are good और फिर से आपका स्वागत है हमारे अपने चैनल NB Commerce hub में। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं Teaching Aptitude के क्लास नंबर थ्री की। Teaching Aptitude के अंदर हम लोग यहाँ पे एमसीक्यू सीरीज को कंटिन्यू कर रहे हैं, जिसके अंदर दो क्लासेस मैं ऑलरेडी आपको दे चुका हूँ और हर क्लास के अंदर हम लोग टेन एमसीक्यू यहाँ पे कर रहे हैं और जो कि इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हैं, प्रीवियस ईयर में आए हुए एमसीक्यूज हैं, तो इससे आपके कंसेप्ट जो हैं अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। तो क्लास नंबर थर्ड आज हमारी है, दो क्लासेज ऑलरेडी हो चुकी हैं इसकी और इसके अलावा Research Methodology की बहुत सारी क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगी, तो उसको भी आप एक्सेस कर सकते हैं, तो वो आपके लिए यहाँ पे हेल्पफुल रहने वाला है। अब उसके बाद आज की क्लास की फर्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करते हैं इसके अंदर, तो यहाँ पे है first question, what are the characteristics of continuous and comprehensive evaluation. देखिए यहाँ पे एक नया कंसेप्ट होता है, जब भी हम इवेल्युएशन की बात करते हैं तो इवेल्युएशन बहुत तरीके से किया जाता है। अभी आपका फॉर्मेटिव समेटिव इवेल्युएशन के क्वेश्चन भी इसके अंदर आएंगे, लेकिन बहुत सारे ट्रेडिशनल मेथड्स भी हैं और मॉडर्न मेथड्स भी हैं। मॉडर्न मेथड्स की अगर बात करूं तो सी सी एस एक इंपॉर्टेंट मेथड है, कंटिन्यूअस एंड कंप्रहेंसिव इवेल्युएशन इसे बोला जाता है। अब इसका क्या मतलब होता है, इसके अंदर मैं लास्ट में बात करूंगा क्वेश्चन के आंसर के बाद में। तो फिलहाल के लिए देखिए यहाँ पे ऑप्शंस आपको गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है it increases workload on the student by taking multiple test. Second option यहाँ पे है it replaces marks with grades. Third है यहाँ पे it evaluate every aspect of the student. Fourth है it helps in reducing examination phobia. तो ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आपको इनमें से प्रॉपर जो कोड है वो सेलेक्ट करना है। ठीक, तो देखिए सबसे पहले अगर मैं बात करूं इसके अंदर कंटिन्यूअस एंड कंप्रहेंसिव इवैल्यूएशन का मतलब होता है जिसके अंदर हम एक स्टूडेंट का ओवरऑल इवैल्यूएशन करते हैं। हम सिर्फ उसके मार्क्स को नहीं देखते हैं, बल्कि हम उसके हर एस्पेक्ट को देखते हैं, उसके सोशल एस्पेक्ट को देखते हैं, उसके फैमिली एस्पेक्ट को देखते हैं, उसके फ्रेंड सर्कल के एस्पेक्ट को देखते हैं। मतलब इसका मतलब होता है 360 डिग्री इवैल्यूएशन इसके अंदर किया जाता है। तो इससे होता क्या है, जो हमारा ट्रेडिशनल, अ, इवैल्यूएशन का मेथड है उसके अंदर हम सिर्फ मार्क्स के बेसिस पे ही स्टूडेंट को क्या कर देते हैं, इवेल्युएट कर लेते हैं। अगर कोई बच्चा अच्छे नंबर नहीं ला पाया, ऑल्दो कि वो स्पोर्ट्स में बहुत अच्छा है, ठीक है, लेकिन अगर उसके एग्जाम में मार्क्स अच्छे नहीं आते हैं तो हम उसको क्या कहते हैं कि वो अच्छा नहीं कर पाता पाएगा इन फ्यूचर, या उसके, अ, जो मतलब उसका जो एक तरीका मेंटल लेवल है वो उतना नहीं है। इस तरह की बातें यहाँ पे होती हैं, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए। स्टूडेंट का हर तरह से इवेल्युएशन किया जाना चाहिए, उसका एक्स्ट्रा को, अ, करिकुलम एक्टिविटीज़ कैसी है और को करिकुलर एक्टिविटीज़ में वो कैसा पार्टिसिपेट कर रहा है, स्पोर्ट्स में उसका कैसा यहाँ पे पार्टिसिपेशन है, कोई सिंगिंग है या इस तरह की आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स हैं, उन चीज़ों का भी यहाँ पे इवेल्युएशन होना चाहिए। और इसके अलावा वो फ्रेंड सर्कल से इवेल्युएशन किया जाना चाहिए, फैमिली से इवेल्युएशन किया जाना चाहिए, टीचर्स ने खुद से, अ, इवेल्युएशन करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें मिला के इसको हम कंटिन्यूअस एंड कंप्रहेंसिव इवैल्यूएशन कहते हैं।
तो अगर इसके सही आंसर्स की बात करूं तो फर्स्ट वाला आपका इसके अंदर गलत आंसर है। फर्स्ट ऑप्शन देखिए, it increases the workload on student by taking multiple test, ये नहीं है। देखिए यहाँ पे ये वर्कलोड बढ़ाने के लिए नहीं है बिल्कुल भी, इसके अंदर तो आपका वर्कलोड कम करने के लिए, बेसिकली एग्जाम के फोबिया को कम करने के लिए यहाँ पे ये टेक्निक यूज की जाती है। दूसरा है it replaces marks with grade, ये बिल्कुल ठीक है, इसके अंदर हम लोग मार्क्स को नहीं ज़्यादा तवज्जो देते, इसके अंदर ग्रेडिंग सिस्टम होती है। थर्ड ऑप्शन है it evaluate every aspect of the student, जैसा मैंने आपको एक्सप्लेन किया, ये हर एस्पेक्ट को आपका इवेल्युएट करता है स्टूडेंट के, ये भी सही आंसर है। It help in reducing examination phobia, ये भी मैंने आपको बता दिया। तो इसके अंदर जो ऑप्शन आपके हैं तीन ऑप्शन सही हैं, बी, सी और डी। तो आपको देखना है बी सी डी किस में है, वो आपको यहाँ पे चेक करना है। तो अगर आप देखेंगे ऑप्शन नंबर फोर के अंदर बी सी डी आपको दिया गया है। अब मैं पहले भी वीडियो में इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका आपको बता चुका हूँ। या तो आप क्या कीजिए, इसके अंदर सबसे अच्छी टेक्निक इसके अंदर है एलिमिनेशन की टेक्निक। एलिमिनेट करना, जो क्वेश्चन आपका, जो ऑप्शन आपका इसके अंदर गलत है उसको एलिमिनेट कीजिए। जैसे ए वाला ऑप्शन आपका गलत है, आपको हंड्रेड परसेंट इसके अंदर पता चल गया, तो जहां पर भी ए है वो ऑप्शन आप क्या कर देंगे, एलिमिनेट कर देंगे। तो आपके पास में दो ही ऑप्शन बचे यहाँ पे, एक सेकंड बचता है, एक फोर्थ बचता है। अब इन दोनों में से ही आपको चूज करना है। तो इस तरह की टेक्निक, इस तरह के जो मल्टीपल वाले क्वेश्चन होते हैं इनमें आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं वो हिंदी में भी यहाँ पे क्वेश्चन को देख सकते हैं और अपने आंसर को मैच कर सकते हैं। चलिए सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, identify the important element of a teacher has to take cognizance of while addressing student in the classroom. तो यहाँ पे बोला गया है कि क्लास के अंदर जब भी स्टूडेंट, जो एक टीचर है वो यहाँ पे आता है तो उसको छात्रों से, मतलब जो आपके स्टूडेंट हैं उससे रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनमें से कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा ध्यान में रखनी चाहिए। क्योंकि कोई भी जो टीचर होता है वो क्या है, आपके क्लासरूम में आता है तो उसको कुछ बातों का यहाँ पे क्या रखना पड़ता है, ध्यान रखना पड़ता है, कुछ बातों को रिकॉग्नाइज करना पड़ता है। तो कौन सी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना होता है, इंपॉर्टेंट चीज़ कौन सी है जब भी आप क्या कर रहे हैं, स्टूडेंट को एड्रेस कर रहे हैं क्लासरूम के अंदर। तो आपको यहाँ पे दिए गए ऑप्शन है अवॉइडेंस ऑफ प्रॉक्सिमिटी, दूसरा है वॉइस मॉड्यूलेशन, तीसरा है रिपीटेटिव पॉज, फोर्थ है फिक्स्ड पोस्चर। अब देखिए इसके अंदर जो चीज़ें हैं वो थोड़ा सा समझना है। सबसे पहले तो ये प्रॉक्सिमिटी क्या होता है। प्रॉक्सिमिटी का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे प्रॉक्सिमिटी, इसको हम जो वर्ड इसके लिए यूज होता है स्टडी ऑफ स्पेस, ठीक है, इस वर्ड को ध्यान में रखना है, इस सेंटेंस को ध्यान में रखना है आपने। प्रॉक्सिमिटी का मतलब होता है स्टडी ऑफ स्पेस। जब हम लोग स्पेस यानी कि जो आपका बेसिकली दूरी है, डिस्टेंस है, उसकी जब हम लोग स्टडी कर रहे होते हैं उसको हम प्रॉक्सिमिटी कहते हैं। तो यहाँ पे अवॉइडेंस ऑफ प्रॉक्सिमिटी का मतलब क्या है, जो प्रॉक्सिमिटी है उसको अवॉइड कर रहे हैं हम लोग, तो ये गलत ऑप्शन यहाँ पे है। दूसरा देखिए यहाँ पे वॉइस कौन सा सही चीज है वो पूछा गया है, गलत ऑप्शन को आपको चूज करना है, उनको एलिमिनेट करना है और सही ऑप्शन को आपको बेसिकली टिक करना है।
तो फर्स्ट वाला मैंने एलिमिनेट कर दिया यहाँ पे। अब देखिए सेकंड की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, थर्ड की मैं बात करूंगा, रिपीटेटिव पॉज। देखिए रिपीटेटिव पॉज का मतलब क्या है, जब कोई टीचर है वो बार बार बोलता है फिर रुक जाता है, फिर बोलता है फिर रुक जाता है, तो इसको हम रिपीटेटिव पॉज कहते हैं, मतलब बार बार बोलना, बार बार फिर पॉज ले लेना। जैसे मैं आपको कोई भी चीज़ बोलूँगा उसके बाद मेरा फ्लो नहीं बनता, मैं रुक जाता हूँ, या फिर मैं बोलूँगा फिर से रुक जाऊँगा, तो ये क्या ये अच्छी बात है? ये अच्छी बात नहीं है। इससे स्टूडेंट का जो कंसंट्रेशन है वो क्या होता है, ख़राब होता है। तो ये रिपीटेटिव पॉज भी नहीं होना चाहिए। फिर यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन है फिक्स्ड पोस्चर। तो फिक्स्ड पोस्चर का मतलब क्या है कि आपकी एक ही क्या है, जैसे क्लास के अंदर आप आए तो जिस पोस्चर पे यानी कि जिस प्रकार की अवस्था में आप हैं उसी प्रकार की अवस्था में क्लास के लास्ट तक है। फॉर एग्जाम्पल आप एक जगह पे चेयर के अंदर बैठे हैं क्लासरूम में और आपने पूरे के पूरे 45 मिनट्स बैठे बैठे ही यहाँ पे गुजार दिए क्लास के अंदर, तो ये फिक्स्ड पोस्चर जो होता है वो जो है स्टूडेंट को क्या करता है, एक तरीके से उनको बोर करता है, उनको इंटरेस्ट नहीं लाने देता सब्जेक्ट के अंदर। और एक दूसरी चीज़ और भी होती है, क्लास के अंदर जो डिसिप्लिन है वो यहाँ पे सही से नहीं बन पाता है। तो ये फिक्स्ड पोस्चर नहीं होना चाहिए, मूवमेंट क्लास के अंदर होती रहनी चाहिए। कभी आप चेयर पे बैठ रहे हैं, कभी स्टूडेंट के अगल बगल आप लोग वहाँ पे घूम रहे हैं, उनकी चीज़ों को टैली कर रहे हैं, तो उससे होता क्या है, सभी स्टूडेंट एक्टिव माइंड से वहाँ पर रहेंगे, नहीं तो सभी तरह के स्टूडेंट जो है पैसिव हो जाएंगे। तो ये फिक्स्ड पोस्चर भी नहीं होना चाहिए, रिपीटेटिव पॉज भी नहीं होना चाहिए, अवॉइडेंस ऑफ प्रॉक्सिमिटी भी नहीं होना चाहिए। तो सही आंसर क्या है, वॉइस मॉड्यूलेशन। अब वॉइस मॉड्यूलेशन का मतलब क्या है, जैसे मैं आप लोगों को क्लास दे रहा हूँ तो मैं क्या करता हूँ, जो इंपॉर्टेंट चीज़ है उस पर मैं एम्फेसाइज देता हूँ, ठीक, और जो नॉर्मल सी चीज़ है मैं कहता हूँ कि चलो हो जाएगा, ये आपको समझ में आ गया होगा, इससे कोई ज़्यादा मतलब नहीं। तो हमको क्या करना है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ है उसको एम्फेसाइज देना है। तो वॉइस मॉड्यूलेशन का मतलब ही यही होता है कि हम जब बोल रहे हैं तो हमारी वॉइस के अंदर, हमारी जो आवाज़ है उसके अंदर मॉड्यूलेशन होना चाहिए। तो यही ऑप्शन आपका सही है, सेकंड ऑप्शन आपका सही आंसर बनता है। थर्ड क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करते हैं इसके अंदर, तो थर्ड क्वेश्चन में बोला गया है the use of teaching aids is justified on the grounds of. देखिए सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा टीचिंग एड्स क्या होते हैं। टीचिंग एड्स वो आपके इंस्ट्रूमेंट होते हैं, वो आपके टीचिंग सपोर्टेड मटेरियल होते हैं जिनकी मदद से आप क्या करते हैं, क्लासरूम के अंदर अपनी टीचिंग मेथड को और सुटेबल बनाते हैं, और इंटरेस्टिंग बनाते हैं, और इफेक्टिव बनाते हैं। तो इनको हम टीचिंग एड्स कहते हैं, ठीक। तो किस ग्राउंड के बेसिस पे जस्टिफाई किया जाता है टीचिंग एड्स को, मतलब टीचिंग एड क्यों इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पूछा गया है। तो ऑप्शन आपको दिए गए हैं यहाँ पे, सही ऑप्शन आपको चूज करना है। Attracting students attention in the classroom, क्या ये सही है?
दूसरा है minimising the discipline problems in the classroom, third है optimising learning outcome for the of students, fourth है effective engagement of student in learning tasks. Hindi के अंदर भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इसको। तो देखिए टीचिंग एड्स का जो इम्पोर्टेंट रोल होता है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है कि ऑप्टिमाइज हो रही है हमारी लर्निंग आउटकम। क्योंकि आ, हम लोग अगर देखें तो ओवरऑल एक टीचर क्या चाहता है कि जो वो क्लास के अंदर पढ़ाता है तो वो मैक्सिमम स्टूडेंट को क्या आनी चाहिए, समझ में आना चाहिए। ठीक है बात। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे क्या करता, क्वेश्चन भी दे देता और उसके अलावा चार ऑप्शन तो दिए ही हैं, मैं क्या करता सही आंसर टिक करके आपको बता देता, बात खत्म हो गई, आपको क्वेश्चन भी मिल गया, आंसर भी मिल गया। बट उससे होता क्या, जस्ट आपको एक रोट लर्निंग होती कि आपने कहा ये क्वेश्चन है तो इसका ये आंसर है, आपको कंसेप्ट इसके अंदर समझ में नहीं आता। तो एक क्वेश्चन से एटलीस्ट आपका एक कंसेप्ट इसके अंदर होना चाहिए। वैसे एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से आपके चार कंसेप्ट यहाँ पे सॉल्व होते हैं, चार कंसेप्ट आपके समझ में आते हैं। तो वो चीज़ हो जाए इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ, हर एक ऑप्शन को मैं यहाँ पे आपके सामने क्या कर रहा हूँ, एलेबोरेट कर रहा हूँ, उसको मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ। तो इसीलिए यहाँ पे क्या है कि टीचिंग एड का क्या मतलब है, ऑप्टिमाइज करना लर्निंग आउटकम को। जो लर्निंग आउटकम मतलब जो ओवरऑल आपकी लर्निंग हुई है क्लास के बाद या फिर किसी पीरियड के बाद में, किसी सेमेस्टर के बाद में, किसी मंथ के बाद में, जब भी आप इवैल्यूएशन करें तो लर्निंग आउटकम कहीं ना कहीं आपके जो हैं वो मैक्सिमाइज होने चाहिए, ऑप्टिमाइज होने चाहिए। तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका इसके अंदर सही आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पे, select the alternative which consist of positive factor contributing to effectiveness of teaching. अब यहाँ पे देखिए टीचिंग के पॉजिटिव फैक्टर भी होते हैं और निगेटिव फैक्टर भी होते हैं। आपसे बोला गया है इसमें से कौन सा पॉजिटिव फैक्टर है, वो पॉजिटिव फैक्टर आपको इसके अंदर बताना है। लिस्ट ऑफ फैक्टर दिए हैं और उसके बाद आपको इसके अंदर अप्रोप्रिएट जो कोड आपका बन रहा है उसको आपको सेलेक्ट करना होता है। फर्स्ट ऑप्शन है इसके अंदर टीचर्स नॉलेज ऑफ सब्जेक्ट, दूसरा है teachers socio economic background, third है communication skill of the teacher, fourth है यहाँ पे teachers ability to please the student, fifth है teachers personal contact with students, और लास्ट ऑप्शन इसके अंदर दिया गया है teachers competence in managing and monitoring the classroom transactions. अब देखिए यहाँ पे पॉजिटिव फैक्टर्स की बात करी है जो कि आपके किस चीज़ के लिए इंपॉर्टेंट है, इफेक्टिवनेस ऑफ टीचिंग के लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें टीचर्स नॉलेज ऑफ सब्जेक्ट तो इंपॉर्टेंट है ही है, क्योंकि जिस टीचर को नॉलेज नहीं होगी अपने सब्जेक्ट की तो वो उसको टीच कैसे कर पाएगा। दूसरे ऑप्शन की बात अगर हम लोग करें टीचर्स सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड, क्या किसी टीचर के सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड से उसके इफेक्टिवनेस ऑफ टीचिंग में कोई यहाँ पे फर्क पड़ता है? तो नहीं पड़ता है, इसीलिए ये ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा।
अब आप अगर एलिमिनेशन की टेक्निक लगाते हैं तो जहां पर बी बी है वो वाला ऑप्शन आपका कट जाएगा। जैसे बी यहाँ पे दिया गया है, बी आपका यहाँ पर भी है। अब आपके पास में सिर्फ दो ऑप्शन बचते हैं। ठीक है, बात अगले ऑप्शन की अगर मैं बात करूँ, कम्युनिकेशन स्किल ऑफ टीचर बिल्कुल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। एक टीचर कैसे कम्युनिकेट करता है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले करता है। तो सी ऑप्शन भी आपका सही हो गया इसके अंदर। तो अगर हम लोग बात करें सी, तो दोनों में सी दिया गया, इसमें भी सी है, इसमें भी सी है। हमें एक और ऑप्शन की तरफ जाना पड़ेगा। अब यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है teachers ability to please the student. क्या एक टीचर की इफेक्टिवनेस इससे पता चलती है कि वो स्टूडेंट को कैसे खुश करता है? क्या ये इसकी एक इफेक्टिवनेस ऑफ टीचिंग माना जाएगा? तो बिल्कुल नहीं माना जाएगा। एक टीचर स्टूडेंट को खुश करने के लिए वहाँ पे नहीं आ रहा, बल्कि एक टीचर स्टूडेंट को लर्निंग देने के लिए वहाँ पे आ रहा है। अपने टीचिंग की जो ऑब्लिगेशन है, अपनी टीचिंग की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसको फुलफिल करने के लिए वो वहाँ पे आ रहा है, उसका डेवलपमेंट करने के लिए वो वहाँ पे आ रहा है। तो इसीलिए डी ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। डी ऑप्शन जिसमें भी है उसको आप काट देंगे। तो इस तरीके से अगर आप बात का ऑप्शन नहीं भी देखेंगे, देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन और बचते हैं आपके, ई और एफ, इनको अगर नहीं भी देखेंगे तब भी आपका आंसर फोर्थ बन जाएगा। तो इससे क्या होता है, आपकी टाइम सेविंग होती है। ठीक है, तो इसको हम एलिमिनेशन टेक्निक कहते हैं। अब बाकी के ऑप्शन भी देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे अगला ऑप्शन है teachers personal contact with student. क्या टीचर का पर्सनल जो कॉन्टैक्ट है स्टूडेंट के साथ में ये मैटर करता है? क्या ये इफेक्टिवनेस ऑफ टीचिंग का जो कंपोनेंट वो है? तो बिल्कुल नहीं है, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। अब हमारे पास में लास्ट ऑप्शन है teachers competence in managing and monitoring the classroom transaction, बिल्कुल सही है, ये तो आपका इंपॉर्टेंट होता ही है, तो एफ यहाँ पे है। तो इस तरीके से सही आंसर आपका कौन सा बन गया, option number four, A C F वाले आपके सही आंसर बनेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ यहाँ पे है, Which of the following set of statement represent acceptable pro- proposition in respect of the teaching learning relationship? Choose the correct code to indicate your answer. आपसे बोला गया है कि इसमें से कौन सा सेट ऑफ स्टेटमेंट है जो आपके एक्सेप्टेबल है किस चीज के लिए, in respect of teaching learning relationship, यानी कि टीचिंग लर्निंग का जो रिलेशनशिप है उसके केस में कौन से जो प्रपोजिशन हैं, कौन से जो स्टेटमेंट्स हैं वो एक्सेप्टेबल हैं और कौन से आप रिजेक्ट करेंगे। तो एक्सेप्टेबल वाले को जो एक्सेप्ट करेंगे, जो सही हैं, उनको आपको चूज करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है when student fail in a test it is the teacher who fails. दूसरा है in every teaching, every teaching must aim at ensuring learning. Third है यहाँ पे there can be teaching without learning taking place. Fourth यहाँ पे है there can be no learning without teaching. और फिफ्थ यहाँ पे है a teacher teaches but learn also. और सिक्स्थ यहाँ पे है real learning implies rote learning. अब इसके अंदर अगर आप गौर से देखेंगे, सारे जो ऑप्शंस हैं उनको देखेंगे, तो फर्स्ट ऑप्शन की तरफ मैं जाता हूँ पहले।
One student fail in a test it is the teacher who fails. कहा नहीं जाता कि जब आपका कोई स्टूडेंट जो होता है फेल होता है तो ये टीचर का भी कहीं ना कहीं क्या है, ड्रॉबैक है, टीचर भी उसके अंदर रिस्पॉन्सिबल होता है तो टीचर भी फेल होता है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट ये है, फर्स्ट वाला आपका सही होगी स्टेटमेंट। ठीक है बात। तो जहां जहां पे फर्स्ट है या जहां पे फर्स्ट नहीं है उसको एलिमिनेट कर देते हैं। देखिए फर्स्ट ऑप्शन एलिमिनेट हो गया और इसके अलावा फर्स्ट यहाँ, ये आपका सही है तो फर्स्ट ऑप्शन वाला आप रखेंगे, बाकी को एलिमिनेट कर देंगे। दो ऑप्शन आपके ऐसे ही एलिमिनेट हो गए। तो ये फिफ्टी फिफ्टी वाला जो आपका केबीसी के अंदर आता है, फिफ्टी फिफ्टी वाले जो आपकी लाइफ लाइन होती है वो यहाँ पे हो गई। अब आपके पास सिर्फ दो ऑप्शन है, ठीक। तो दो ऑप्शन में चूज करना ज़्यादा टफ टास्क बिल्कुल भी नहीं है। अब उसके बाद अगर अगले ऑप्शन की मैं बात करता हूँ, every teaching must aim at ensure learning. तो टीचिंग के अंदर कहीं ना कहीं इंश्योर होनी चाहिए लर्निंग, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, क्योंकि टीचिंग करवाई ही इसलिए जाती है कि कुछ ना कुछ लर्निंग हो। अब देखिए ऐसा नहीं है पॉजिटिव लर्निंग है, नेगेटिव लर्निंग भी हो सकती है, तो बहुत सारी चीज़ें होती है, बट लर्निंग होनी चाहिए। Learning is a permanent change in human behaviour, इसको हम लर्निंग बोलते हैं। ठीक है बात। तो सेकंड ऑप्शन तो आपका बिल्कुल इसके अंदर आएगा, सेकंड इसमें भी है और इसमें भी है। थर्ड ऑप्शन की तरफ हम लोग चलेंगे, there can be teaching without learning taking place. तो ये भी बिल्कुल ठीक है। देखिए टीचिंग करवा दी, ठीक, कर्म करते रहो फल की चिंता ना करो, ये कहा जाता है ना, जैसे टीचिंग करवा दी, उसके बाद लर्निंग उसके अंदर स्टूडेंट के अंदर हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। ये डिपेंड करता है कि स्टूडेंट ने कितने ध्यान से उस क्लास को सुना है, उसको सीरियसली लिया है। तो थर्ड ऑप्शन भी आपका इसके अंदर सही बनेगा। तो ये वाला थर्ड वाला ऑप्शन जो है आपके इस वाले ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर टू में। तो ये सही आपका आंसर है, ये आंसर आपका गलत हो जाएगा फोर्थ वाला। अब इसके बाद के ऑप्शंस की भी मैं बात कर लेता हूं ताकि आपका जो आंसर है वो टैली हो जाए। There can be no learning without teaching, यहाँ पे बोला गया है कि विदाउट टीचिंग आपकी कोई भी लर्निंग नहीं हो सकती है। तो ऐसा पॉसिबल है? देखिए ऐसा पॉसिबल नहीं है। दोनों दोनों चांस हैं। जैसे फॉर एग्जांपल टीचिंग कहीं पे हो रही है तो वहां पे लर्निंग भी हो सकती है, नहीं भी हो सकती है। साथ में जरूरी नहीं है जितनी ही भी लर्निंग हुई है वो सब टीचिंग से हो। ऐसा भी तो हो सकता है कि आपने सेल्फ स्टडी करी हो, सेल्फ स्टडी से भी तो यहाँ पे पढ़ाई हो सकती है। और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें जो हैं हम लोग विदाउट टीचिंग सीख जाते हैं, हम लोगों के अंदर वो चीज़ें ऑलरेडी आ जाती हैं, तो वो नेचर से हम लोग सीख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, तो सिर्फ टीचिंग से ही सभी चीज़ें सीखी नहीं जा सकती, that's why ये ऑप्शन तो गलत हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं अगले ऑप्शन की, a teacher teaches but also learn also, मतलब यहाँ पे टीचर पढ़ाता तो है लेकिन सीखता भी है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और यहाँ पे अगर हम बात करें सिक्स्थ वाले स्टेटमेंट की, real learning implies rote learning, तो ये गलत स्टेटमेंट है। रोट लर्निंग का मतलब होता है रटंती विद्या फलंती नहीं, बचपन से आप लोग सुनते आ रहे हैं, तो रटंती विद्या बोली गई है कि रियल लर्निंग होती है, तो बिल्कुल नहीं होती है। समझने वाली लर्निंग होती है वो रियल लर्निंग होती है, तो इसलिए ये ऑप्शन भी आपका नहीं आएगा। तो सही आंसर आपका बनता है वन टू थ्री एंड फाइव, तो यही आंसर यहाँ पे है वन टू थ्री एंड फाइव।
ठीक है बात, तो इसको आप टैली कर सकते हैं अपने हिसाब से। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अब यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, in which teaching method learners participation is made optimal and proactive. तो यहाँ पे बोला गया है कौन सी टीचिंग मेथड के अंदर जो लर्नर है, बेसिकली जो स्टूडेंट है, उसका पार्टिसिपेशन जो होता है ना ऑप्टिमल और प्रोएक्टिव होता है। मतलब क्या, सक्रिय पार्टिसिपेशन होता है और मैक्सिमम, इसको हम ऑप्टिमल का मतलब होता है मैक्सिमम पार्टिसिपेशन उसका चाहते हैं। तो किस लर्निंग के अंदर, किस मेथड के अंदर होता है, टीचिंग मेथड के अंदर, डिस्कशन के अंदर, बज सेशन के अंदर, या ब्रेन स्टॉर्मिंग के अंदर, या प्रोजेक्ट मेथड के अंदर। ये क्वेश्चन इससे मिलता जुलता क्वेश्चन मैंने लास्ट सेशन के अंदर भी डिस्कस किया था, वो आपका प्रोजेक्ट मेथड होता है। प्रोजेक्ट मेथड के थ्रू हम लोग स्टूडेंट का मैक्सिमम पार्टिसिपेशन इंश्योर कर सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं प्रोजेक्ट के अंदर वो खुद से काम करता है, सभी तरह का डेटा कलेक्ट करता है और खुद को एनालाइज, खुद से एनालाइज करता है। तो इसको हम प्रोजेक्ट मेथड कहते हैं। क्लियर हो गई बात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। असर्शन और रीजन के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, इस तरह के क्वेश्चन को समझना इंपॉर्टेंट होता है। फर्स्ट बोला गया है formative evaluation tends to accelerate the pace of learning. दूसरा बोला गया है as against summative evaluation formative evaluation is highly reliable. देखिए आपको दो तरह के इवैल्यूएशन इसके अंदर समझने पड़ेंगे। एक तो आपका होता है फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन और एक होता है समेटिव इवैल्यूएशन। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूँ बट आपको समझाऊंगा। फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन का मतलब सिंपल सा होता है कि ये आपके क्या है, प्रोग्रेस के साथ लर्निंग, प्रोग्रेस के साथ इवैल्यूएशन होती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे आपके यूनिट टेस्ट हो गए, ठीक, या आपने कोई भी you know आपने कोई हफ्ते में टेस्ट रख लिया, कोई आपका डेली बेसिस का कोई टेस्ट हो गया, जैसे आपका एक लेक्चर खत्म हुआ उसके बाद आपने टेस्ट करवा लिया, तो इस तरह के इवैल्यूएशन को फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन कहा जाता है। ये आपका ड्यूरिंग द क्लासेस चलता रहता है, ड्यूरिंग द सेशन चलते रहता है। लेकिन समेटिव इवैल्यूएशन जो होता है वो लास्ट में करवाया जाता है, जैसे आपके हाफ ईयरली एग्जाम हो गए, आपके फाइनल टर्म के एग्जाम हो गए, आपके सेमेस्टर के एग्जाम हो गए, आपके ईयरली एग्जाम हो गए, तो ये सारे समेटिव टाइप के इवैल्यूएशन होते हैं। तो इसको आपने इतना समझ लेना है। उसके बाद बात करते हैं formative evaluation tends to accelerate the pace of learning. बिल्कुल सही स्टेटमेंट ये है। फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन से आपकी पेस ऑफ लर्निंग एक्सेलरेट होती है, यानी ये बढ़ती है, तो सही बात ये है। दूसरा है as against summative evaluation formative evaluation is highly reliable. तो ये स्टेटमेंट आपकी गलत है। देखिए ये क्या बोल रहा है, as against summative evaluation, summative के सपोर्ट में सब, uh, उसके अगेंस्ट में फॉर्मेटिव को ज़्यादा रिलायबल माना गया है, ये बात यहाँ पे बोली जा रही है, बट ऐसा नहीं है। हम लोग समेटिव को ज़्यादा रिलायबल मानते हैं, क्योंकि आपने देखा भी होगा कि कहीं पे भी आपको डिग्री मांग-, मांगी जाती है। डिग्री मतलब क्या, जो आपने लास्ट में एग्जाम पास किया है वही तो समेटिव है। तो समेटिव को ज़्यादा रिलायबल माना जाता है एज कंपेयर टू फॉर्मेटिव। ठीक है बात। तो ऑप्शन ए आपका असर्शन तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन आपका रीजन इसके अंदर गलत है। तो A is true but R is false. Option number three आपका सही आंसर बन जाएगा।
चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट्थ की बात करेंगे। असर्शन इसके अंदर दिया गया है ऑल टीचिंग इंप्लाइज लर्निंग। दूसरा रीजन है इसके अंदर learning to be useful must be derived from teaching. अब देखिए यहाँ पे ऑल टीचिंग इंप्लाइज लर्निंग, क्या सभी तरह की टीचिंग के अंदर लर्निंग होती है? बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, सभी तरह की टीचिंग में कुछ ना कुछ लर्निंग जरूर होती है, चाहे वो लर्निंग आपकी पॉजिटिव लर्निंग हो या फिर आपकी नेगेटिव लर्निंग हो, कुछ ना कुछ कोई ना कोई कुछ किसी न किसी बात को जरूर सीखेगा। दूसरा है learning to be useful must derive from teaching. क्या लर्निंग तभी आपकी इंपॉर्टेंट हो सकती है, यूजफुल हो सकती है जब उसको टीचिंग से डराइव किया जाए, मतलब टीचिंग के थ्रू वो लर्निंग हुई हो तभी वो इंपॉर्टेंट होगी, तभी वो यूजफुल होगी, क्या ऐसा है? तो बिल्कुल ऐसा नहीं है। तो आपका रीजन इसके अंदर गलत हो जाएगा। वो जरूरी नहीं है कि टीचिंग से आए तभी आपका यूजफुल होगा। हो सकता है आपने खुद से सेल्फ स्टडी करा हो, खुद से अपनी चीज़ों को समझा हो, खुद से आपने इन्वेंट करा हो, फिर भी वो यूजफुल हो सकता है। तो इसीलिए असर्शन बिल्कुल ठीक है, A is true but R is false. आपका रीजन इसके अंदर गलत है, ऑप्शन नंबर थ्री आपका सही आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। बोला गया है नाइन्थ क्वेश्चन में on the basis of summative test a teacher is interpreting his her student performance is term, in terms of their wellness, lifestyle evident in behaviour, this will be called. अब इसके अंदर आपको इस तरह के जो इवेल्युएशन है, टेस्ट है, उनके बारे में पता होना चाहिए। फॉर्मेटिव टेस्टिंग या इवेल्युएशन मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, कंटिन्यूअस एंड कंप्रहेंसिव इवेल्युएशन भी मैंने आपको समझा दिया। अब दो चीजें आती हैं, नॉर्म रेफर टेस्टिंग और क्राइटेरियन रेफर टेस्टिंग। देखिए नॉर्म रेफर टेस्टिंग और क्राइटेरियन रेफरेंस्ड टेस्टिंग जो होते हैं ये दो तरह के टेस्ट होते हैं और बेसिकली ये टेस्ट आपके समेटिव नेचर के होते हैं। कैसे नेचर के? समेटिव नेचर के। तो समेटिव के दो पार्ट होते हैं। नॉर्म रेफर्ड के अंदर क्या होता है, बेसिकली आपके नॉर्म बना दिए जाते हैं। नॉर्म्स का मतलब क्या है, जैसे मैंने कहा कि मुझे 33% से ऊपर जितने स्टूडेंट हैं उनको पास करना है और इससे नीचे जितने भी स्टूडेंट हैं उनको मेरे को फेल करना है। तो ये नॉर्म्स हो गए। इसके अंदर जो टेस्ट हम, इसके अंदर जो हम लोग इवेल्युएशन कर रहे हैं उसको हम नॉर्म रेफरेंस टेस्टिंग बोलेंगे। क्लियर हो गई बात। दूसरा है क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्टिंग। तो क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्टिंग के अंदर क्या होता है, इसके अंदर बेसिकली हम लोग, अ, जो पीरियड है, पीयर कंपैरिजन की बात करते हैं। पीयर कंपैरिजन का मतलब क्या हो गया, हम किसी और स्टूडेंट से तुलना करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक क्लास के अंदर एक स्टूडेंट है, वो 70% जो है लेके फर्स्ट रैंक पे है, तो बाकी के स्टूडेंट से हम इस, इससे कंपैरिजन करेंगे बाकी के जो स्टूडेंट है उनका कि उस, जो स्टूडेंट है उससे आप कितनी दूर है, क्योंकि इसकी फर्स्ट रैंक है तो इसके बेसिस पे हम देखेंगे कि आप कौन से रैंक पे हैं। तो हम इससे तुलना कर रहे हैं, इस स्टूडेंट से हम क्या कर रहे हैं, कंपैरिजन कर रहे हैं, तुलना कर रहे हैं, इसलिए हम क्राइटेरियन रेफरेंस्ड टेस्टिंग कहते हैं। ठीक हो गई बात। तो ये यहाँ पे होता है और क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्टिंग ही इसका सही आंसर बनेगा आपका ऑप्शन नंबर 4।
ठीक है बात, तो ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। चलिए आज का जो लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पे है, और उससे पहले सभी लोग वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को कर रहे होंगे आई थिंक, तो आपका कितना स्कोर बन रहा है उसको कमेंट बॉक्स में जरूर आप लोग बताएं, जिससे मुझे पता चले कि आपकी प्रोग्रेस किस तरीके से चल रही है। और किसी क्वेश्चन में कोई डाउट है या कोई ऑप्शन आपको समझ में नहीं आता तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। चलिए टेंथ क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। Which one of the following is a key behaviour in effective teaching. तो यहाँ पे बोला गया है कौन सा की बिहेवियर आपके इफेक्टिव टीचिंग में इंक्लूड होता है। फर्स्ट है using student ideas and contribution, दूसरा है स्ट्रक्चरिंग, तीसरा है इंस्ट्रक्शनल वैरायटी, फोर्थ है क्वेश्चनिंग। अब देखिए यहाँ पे की बिहेवियर मतलब इंपॉर्टेंट बिहेवियर, की का मतलब, की मतलब यहाँ पे चाबी वाला की नहीं है, की मतलब होता है इंपॉर्टेंट, ठीक। तो की बिहेवियर है इफेक्टिव टीचिंग में, तो वो यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रमुख जिसको बोलते हैं हिंदी में यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए अगर हम using student ideas and contribution की बात करें, ये की बिहेवियर नहीं है, स्ट्रक्चरिंग भी नहीं है और क्वेश्चनिंग भी नहीं है। इंस्ट्रक्शनल वैरायटी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी इफेक्टिव टीचिंग के लिए। इंस्ट्रक्शनल वैरायटी मतलब क्या होता है कि आपने जो इंस्ट्रक्शन आप पास कर रहे हैं उसमें वैरायटी है, बहुत सारी वैरायटी देखने को मिल रही है। कभी इंस्ट्रक्शन आप किसी मेथड से दे रहे हैं, किसी मेथड के थ्रू दूसरी बार दे रहे हैं, तो वो इंस्ट्रक्शनल वैरायटी आपकी टीचिंग में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो ये चीज़ यहाँ पे आपको देखनी है। तो ऑप्शन थ्री आपका सही आंसर इसके अंदर बन जाएगा। इस तरीके से टेन क्वेश्चन हमने यहाँ पर डिस्कस किए हैं। कैसे लगे क्वेश्चन आप बताना, और इसके अलावा आपका स्कोर कितना बना वो भी आप बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर नए कंसेप्ट के साथ यहाँ पे मिलेंगे। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आती है लाइक करना ना भूलें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye.